नमस्कार, मैं हूँ नीरज पटेल और आप देख रहे हैं National Janmat. सीबीआई के डायरेक्टर आलोक वर्मा ने जब सुप्रीम कोर्ट में लिखित रूप से बताया कि किस तरीके से लालू यादव को आईआरसीटीसी घोटाले में फंसाने के लिए अस्थाना पीएमओ की तरफ से गवर्न हो रहे थे और बिहार के वर्तमान उप मुख्यमंत्री सुशील कुमार मोदी की तरफ से गवर्न हो रहे थे, तो इस घटना के सामने आने के बाद ये सवाल उठना लाजमी है और हमारे मन में भी ये सवाल कौन था कि आखिर लालू प्रसाद यादव से बीजेपी इतना भय क्यों खाती है। और भी तमाम विपक्ष के नेता हैं और भी तमाम सारे लोग हैं, लेकिन लालू यादव को ही सीबीआई का का डर क्यों दिखाया जा रहा है? क्यों आखिर सीबीआई लालू यादव को जेल से नहीं निकलने देना चाहती है? क्यों उनकी जमानत अर्जी को बार बार खारिज करने के लिए कोशिश की जा रही है? आखिर क्या है उस लालू यादव इस शख्स में जो अन्य विपक्षी नेताओं में नहीं है? जब हम इस सवाल की पड़ताल करने के लिए निकले तो हम एक सवाल और कर लेते हैं आप लोगों से कि राष्ट्रीय जिस आप जिसको आप मुख्य धारा की मीडिया कहते हैं, वो गोदी मीडिया आपके सामने बार बार ये तस्वीर पेश करती है कि लालू यादव जेल में इसलिए हैं कि उन्होंने बहुत बड़ा भ्रष्टाचार किया है। चारा घोटाले में जो विभिन्न ट्रेजरियों से, चार ट्रेजरियों से पैसे निकाले गए, उसमें उनकी मुख्य भूमिका है। तथाकथित मुख्य धारा का मीडिया आपको बार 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 ये साबित करने की कोशिश करती है और इस तरीके का, इस तरीके का माहौल बना के रखती है कि आपको लगता है कि इस देश में सबसे भ्रष्टाचारी अगर कोई नेता है तो वो है लालू प्रसाद यादव। बार बार चारा घोटाले की बात की जाती है और ये साबित करने की कोशिश की जा की जाती है कि भ्रष्टाचार की वजह से भारतीय जनता पार्टी उनको पसंद नहीं करती और लालू यादव जेल में है। लेकिन अगर भ्रष्टाचार भारतीय जनता पार्टी के लिए सबसे बड़ा मुद्दा होता तो आपको याद होगा कि जिस समय कांग्रेस की सरकार थी उस समय रॉबर्ट वढेरा को, यानी कि प्रियंका गांधी के पति को राष्ट्रीय दामाद कह करके उस पर भारतीय जनता पार्टी व्यंग करती थी और हरियाणा में तमाम सारे मामलों में भारतीय जनता पार्टी के प्रवक्ता कहते थे कि हमारी सरकार आने के बाद राष्ट्रीय दामाद को हम जेल में ठूंस देंगे। लेकिन रॉबर्ट वढेरा का बाल विवाह का हुआ क्या? एक भी मामला उनके ऊपर दर्ज हुआ क्या मोदी सरकार आने के बाद? उसी तरीके से पी चिदम्बरम जो कांग्रेस सरकार में वित्त मंत्री थे और ताकतवर मंत्री माने जाते थे, उनके ऊपर कई आरोप लगे। भारतीय जनता पार्टी की सरकार ने कहा कि हम सरकार में आएँगे तो हम इनके ऊपर कार्रवाई करेंगे, लेकिन पी चिदम्बरम पर कोई भी कार्रवाई हुई क्या? उनके बेटे पर कोई भी कार्रवाई हुई क्या? शीला दीक्षित और सुरेश कलमा, कलमाड़ी जो सीधे सीधे कॉमनवेल्थ जो आयोजन हुए थे भारत में उसके दोषी पाए गए थे, दिल्ली के उप मुख्यमंत्री रह चुकी हैं शीला दीक्षित, उनके ऊपर भी भारतीय जनता पार्टी के लोगों ने लगातार हमले किए। कॉमन कॉमनवेल्थ गेम में हजारों करोड़ के घोटाले सामने आए, लेकिन भारतीय जनता पार्टी की सरकार बनने के बाद सुरेश कलमाड़ी या शीला दीक्षित क्या जेल में ठूसे गए क्या? सुरेश कलमाड़ी कांग्रेस की सरकार में ही जेल गए थे और भारतीय जनता पार्टी की सरकार में आज बाहर घूम रहे हैं। ऐसे तमाम नाम हैं कांग्रेस की सरकार में जिनके ऊपर भारतीय जनता पार्टी आरोप लगाती थी, लेकिन क्या 2014 से याद कर लीजिए कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की सरकार आने के बाद कांग्रेस के कौन से बड़े नेता पर मुकदमा दर्ज हुआ हो और उसमें जेल में ठूसा गया हो, या भारतीय जनता पार्टी खुद जिन जिन नेताओं पर आरोप लगे, जिन नेताओं पर भ्रष्टाचार के बड़े बड़े आरोप लगे, उनमें से कौन से नेता हैं जो आज जेल में हैं। जब सारे ही लोग बाहर घूम रहे हैं तो इसका मतलब मीडिया का बनाया हुआ एक छद्म मुद्दा कि सिर्फ भ्रष्टाचार की वजह से लालू यादव जेल में है, ये साबित ठीक प्रतीत नहीं होता है। सिर्फ भ्रष्टाचार की वजह से सीबीआई उनको कटघरे में खड़ा कर रही है, ये भी साबित प्रतीत नहीं होता है। तो फिर आखिर क्या वजह है कि लालू यादव से इतना ज्यादा नफरत करती है भारतीय जनता पार्टी? जब हम इसकी पड़ताल में गए तो कुछ चौंकाने वाले तथ्य जो सामने आए वो हम आपके सामने रखते हैं। अभी लालू प्रसाद यादव इस समय बुरी तरीके से बीमार हैं, उनका पूरा परिवार उनके स्वास्थ्य की चिंता में लगा हुआ है, उन्हें चलने फिरने में दिक्कत आ रही है, दो हार्ट सर्जरी भी उनकी हो चुकी हैं, हार्ट का एक वाल्व भी बदला जा चुका है, किडनी के भी मरीज हैं, शुगर के भी मरीज हैं, बीपी के भी मरीज हैं। इस तरीके से बुरी तरीके से बीमार लालू यादव को सीबीआई जमानत पर भी बाहर नहीं आने देना चाहती है, बार-बार अर्जी लगाकर रोक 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 के रखना चाहती है। आखिर क्यों? इसका जवाब हम तलाशने की जब हम कोशिश में गए तो हमें यह भी बात सामने निकल कर आई कि हाई कोर्ट ने एक फैसला दिया था कि जो चार अलग-अलग ट्रेजरी से चारा घोटाले का पैसा निकला था उन चारों को एक ही मामला माना जाए, क्योंकि ऐसा कहा, ऐसा प्रावधान है कि एक ही जो आरोप होता है, एक ही अपराध होता है, उसमें एक बार ही सजा देने का प्रावधान है। लेकिन सीबीआई ने सीधे सुप्रीम कोर्ट में अर्जी लगाई और चार अलग-अलग ट्रेजरी से पैसा निकालने को चार अलग-अलग अपराध माने और उनमें लगातार उनके जो सजा की समय सीमा है उसको लगातार बढ़वाया जाते रहा। तो सीबीआई का इतना क्यों इंटरेस्ट था, इसकी पड़ताल करने से पहले आप ये समझ लीजिए कि 2014 में जो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की सरकार बनी तो उनके बनने के बाद या बनने से थोड़ा सा पहले इर्द गिर्द उनको जो उत्तर भारत में जो राज्य मिले, उत्तर प्रदेश वहां मुख्यमंत्री भारतीय जनता पार्टी के बने, मध्य प्रदेश मुख्यमंत्री बीजेपी के, राजस्थान मुख्यमंत्री बीजेपी के, झारखंड मुख्यमंत्री बीजेपी के, छत्तीसगढ़ मुख्यमंत्री बीजेपी के, हरियाणा मुख्यमंत्री बीजेपी के, हिमाचल प्रदेश मुख्यमंत्री बीजेपी के और गुजरात मुख्यमंत्री बीजेपी के। इनमें से कुछ प्रदेश ऐसे हैं जिनमें 2014 के बाद भारतीय जनता पार्टी ने जीत हासिल की और कुछ प्रदेश ऐसे हैं जिनमें पहले से ही बीजेपी की सरकार थी, लेकिन भारतीय जनता पार्टी ने उत्तर भारत के जितने भी राज्य हैं उनमें लग, लगभग अपना अवैध जो किला वो उनका रथ था वो जारी रखा। लेकिन सिर्फ एक ऐसा राज्य है 2014 के बनने के बाद जिस राज्य का नाम है बिहार। एक दिल्ली उसके लिए आप हम अलग केस मान सकते हैं, लेकिन दिल्ली को भारतीय जनता पार्टी के लोग ही एक नगर निगम से ज़्यादा नहीं मानते। शायद यही वजह है कि अरविंद केजरीवाल और उपराज्यपाल के बीच में लगातार ठनी रहती है, क्योंकि उपराज्यपाल हमेशा भारतीय जनता पार्टी का वहाँ कोई करीबी व्यक्ति बना है, बनाया जाता है। ऐसे में सिर्फ एक बड़ा राज्य उत्तर भारत का बिहार, जहां पर भारतीय जनता पार्टी का जो अवैध किला था उसको ढा दिया गया और वहाँ पर भारतीय जनता पार्टी की बुरी तरीके से हार हुई और तीसरे नंबर पर पहुँच गई। ऐसा क्यों हुआ, इसका विश्लेषण करने पर भी जो बात सामने आती है वो हम आपको बताने की कोशिश करते हैं। 2015 के बिहार विधानसभा चुनाव में 243 सीटें हैं कुल विधानसभा चुनाव में बिहार में, उसमें बीजेपी को सिर्फ और सिर्फ तिरपन सीटें मिली। आरजेडी को यानी कि लालू यादव को इक्यासी सीटें मिली, जेडीयू यानी नीतीश कुमार उस समय आरजेडी के साथ लड़ रहे थे उनको 70 सीटें मिली। तो ये स्थिति थी और सबसे बड़ी पार्टी आरजेडी साबित हुई और कुल मिलाकर वहाँ पर भारतीय जनता पार्टी बुरी तरीके से हारी और जेडीयू प्लस कांग्रेस और प्लस आरजेडी तीनों ने मिलाकर वहाँ सरकार बना ली। तो पहले तो सबसे बड़ा विरोध ये कि जहाँ पर सभी जगह जीतती चली आ रही थी भारतीय जनता पार्टी, वहाँ पर लालू यादव, लालू यादव के बेबाकपन ने और नीतीश कुमार की स्वच्छ छवि ने उनके रथ को रोक दिया। 2015 में हुए बिहार विधानसभा के चुनाव में किस तरीके से लालू यादव ने सांप्रदायिकता की पिच को हटा करके सामाजिक न्याय की पिच को वहाँ पर ला दिया और मजबूर कर दिया भारतीय जनता पार्टी और उनके सहयोगी दलों को कि वो लालू यादव और नीतीश कुमार की बनाई हुई पिच पर ही चुनाव लड़ें। और इस पिच पर जब चुनाव लड़ा तो बीजेपी बुरी तरीके से हार गई। लेकिन हम इन सब के विश्लेषण करने से पहले आपको बता देते हैं कि किस तरीके से देश में अन्य जो विपक्षी दल हैं, अन्य विपक्षी पार्टियाँ हैं उत्तर भारत में, उनके क्या हाल हैं। सबसे पहले हम बात करते हैं उत्तर प्रदेश की। उत्तर प्रदेश में अगर कांग्रेस को छोड़कर जो विभिन्न पार्टियों और नेताओं के नाम आते हैं, उसमें पहला नाम है समाजवादी पार्टी के अखिलेश यादव। इनके पिता मुलायम सिंह यादव पर लगातार आरोप लगते रहे भारतीय जनता पार्टी से नज़दीकियों पर, और ये आरोप तब ज़्यादा लगे जब प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी थे। उनसे नज़दीकियाँ हमेशा कही जाती रहीं, हालाँकि कभी इस तरीके से सामने जाहिर नहीं होने दिया मुलायम सिंह यादव ने। लेकिन ये बात जग जाहिर है कि 2003 में जब मुलायम सिंह यादव की सरकार बनी थी उत्तर प्रदेश में, उसमें अप्रत्यक्ष रूप से भारतीय जनता पार्टी का योगदान ही था, क्योंकि वो यहाँ पर बसपा को मजबूत नहीं होने देना चाहती थी उस समय। ऐसे में अखिलेश यादव को जब हम पूरा देखते हैं तो अखिलेश यादव भी आरएसएस और संघ के खिलाफ कभी भी सीधे तौर पर हमला नहीं बोलते दिखते हैं और कभी भी वो इस बात को लेकर बहुत ज़्यादा मुखर नहीं होते हैं कि इस देश में संघ की और राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ की राजनीति और भारतीय जनता पार्टी की राजनीति आखिर सांप्रदायिक क्यों रही है। बसपा में मायावती बड़ी नेता हैं जो भारतीय जनता पार्टी के साथ रहकर मुख्यमंत्री बन चुकी हैं, ऐसा दो बार हो चुका है। उत्तर प्रदेश में ही एक छोटी पार्टी है अपना दल एस, लेकिन कुर्मी वोट बैंक उससे जुड़ा होने की वजह से अनुप्रिया पटेल इस समय लाइमलाइट में रहती हैं। तो अनुप्रिया पटेल जो कि बीजेपी के साथ ही हैं, तो वो भी उनकी बड़ी दुश्मन नहीं है। सुहेलदेव भारतीय समाज पार्टी के ओम प्रकाश राजभर इस समय बीजेपी को पानी पी पी कर कोस रहे हैं, लेकिन वर्तमान में वो पार्ट, भारतीय जनता पार्टी के साथ सरकार में शामिल हैं और भारतीय जनता पार्टी की मदद से ही कैबिनेट में मंत्री बने बैठे हैं, तो वो भी उनके उतने बड़े विरोधी नहीं हैं। बाबू सिंह कुशवाहा जो कभी बसपा में हुआ करते थे, वो भी भारतीय जनता पार्टी के साथ रह चुके हैं। वर्तमान में भले ही भारतीय जनता पार्टी को वो तमाम तरीके से सवाल उठा रहे हैं, लेकिन पहले भारतीय जनता पार्टी के टिकट पर उनकी पत्नी चुनाव लड़ चुकी हैं। स्वामी प्रसाद मौर्य जो कभी बसपा के नेता हुआ करते थे, आज भारतीय जनता पार्टी के साथ खुद स्वयं शामिल हो गए हैं और उसमें मंत्री हैं। उसी तरीके से बिहार में नीतीश कुमार पहले भी भारतीय जनता पार्टी के साथ रह चुके हैं और वर्तमान में आरजेडी का साथ छोड़कर फिर से भारतीय जनता पार्टी के साथ आ गए हैं। उपेंद्र कुशवाहा वर्तमान में भारतीय जनता पार्टी के साथ हैं, सीटों को लेकर खींचतान चल रही है, लेकिन ओवरऑल अगर उनको सीटें ठीक ठाक मिल गई तो वो भी संतुष्ट हो जाएँगे। रामविलास पासवान तो मौसम वैज्ञानिक हैं, वो समय समय पर कभी कांग्रेस के साथ, कभी सत्ता रहने पर भारतीय जनता पार्टी के साथ समय समय पर बदलते रहेंगे रहते हैं। लोकतांत्रिक जनता पार्टी के नेता हैं लोजपा के, लेकिन वो भी बड़ा खतरा नहीं है। जीतन राम मांझी शुरू में बीजेपी के साथ चुनाव लड़ चुके हैं, अब भले ही उससे अलग हैं, लेकिन वो भी बड़ा खतरा इसलिए नहीं है क्योंकि उसका भी, उनका भी कोई स्टैंड क्लियर नहीं है। पप्पू यादव जन अधिकार पार्टी के नेता हैं, भारतीय जनता पार्टी के साथ सीधे तौर पर कभी नहीं गए, लेकिन वो बड़ा खतरा इसलिए नहीं है क्योंकि उनकी पार्टी का कोई वजूद नहीं है और एक भी विधायक उनका नहीं है। शरद यादव एक बड़ा नाम है, बिहार से समझ रहने वाले तो मध्य प्रदेश के हैं, लेकिन पूरी राजनीति चूँकि उन्होंने जेडीयू में की तो और बिहार से ही सांसद चुने जाते रहे, तो उनका नाम यहाँ पर लेना इसलिए जरूरी है क्योंकि शरद यादव बड़ा नाम होने के बाद भी, सामाजिक न्याय की बात करने के बाद भी शरद यादव एनडीए के संयोजक रह चुके हैं अटल बिहारी वाजपेयी की सरकार में, यानी कि ये व्यक्ति भी बीजेपी से कहीं ना कहीं पुराने समय में तालमेल रख चुके हैं। उसी तरीके से राजस्थान में कांग्रेस में अशोक सिंह गहलोत के अलावा हनुमान बेनीवाल एक नया नाम उभर के आ रहा है, लेकिन वहां भी उनके मुख्य विपक्षी दल कांग्रेस है। पंजाब, हरियाणा, जम्मू कश्मीर, हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड और गुजरात, इन सभी राज्यों में कमोवेश वही स्थिति है कि मुख्य विपक्षी दल में कांग्रेस है या फिर जम्मू कश्मीर में थोड़ी बहुत पीडीपी या एनसीपी अन्य नेशनल कॉन्फ्रेंस को छोड़ दें तो मुख्य विपक्षी दल कांग्रेस ही है। ऐसी स्थिति में बिहार में सिर्फ लालू यादव ऐसे बसते हैं जिन्होंने भारतीय जनता पार्टी के साथ कभी तालमेल नहीं किया। बिहार विधानसभा चुनाव में बीजेपी के विजय रथ को रोकने में लालू प्रसाद यादव से ज़्यादा नाराजगी इसलिए है क्योंकि जेडीयू और आरजेडी दोनों ही समान सीटों पर चुनाव लड़े थे, लेकिन बिहार में सबसे बड़ी पार्टी बनकर उभरी आरजेडी और इसमें लालू प्रसाद यादव का महत्वपूर्ण योगदान था। क्यों? ये बात मैं इसलिए कह रहा हूं कि मोहन भागवत ने जब आरक्षण पर सवाल उठाए, जातिगत आरक्षण पर, उसको आर्थिक करने की बात की, तो सीधे सीधे तौर पर लालू यादव ने इस बात को पकड़ा और उन्होंने कहा कि तुम आरक्षण खत्म करने की बात करते हो, हम इसे आबादी के अनुपात में बढ़ाएंगे। माई का दूध पिया है तो खत्म करके दिखाओ आरक्षण, किसी किसकी कितनी ताकत है उसकी हैसियत पता लग जाएगी। लालू प्रसाद यादव ने इस तरीके के कड़े बोल बोले और आरक्षण के समर्थकों को अपने पक्ष में लामबंद किया। इतना ही नहीं, जब नीतीश कुमार पर वहां के बाहुबली मोकामा के विधायक अनंत सिंह ने कुछ टिप्पणी की तो उन्होंने कहा कि नीतीश कुमार की तरफ अगर आंख उठाकर भी देखी किसी ने तो छाती पर पैर रख के हम उसको चीर देंगे। और ये बयान उन्होंने मीडिया में नहीं बल्कि एक जनसभा में पूरी तरीके से होशो हवास में जारी किया था। इतना ही नहीं, जो गौपालक का मुख्य मुद्दा बीजेपी उनसे छीनना चाहती थी तो लालू यादव चूँकि खुद गौपालक माने जाते हैं और लगातार उनको इस चीज़ को लेकर मजाक भी बढ़ाया जाता रहा कि मुख्यमंत्री रहने के दौरान भी वो अपने घर में गाय पालते थे। तो ऐसे समय में जो गौपालन को लेकर तमाम विज्ञापन जारी किए भारतीय जनता पार्टी ने, एक विज्ञापन में उन्होंने एक महिला दिखाई जो गाय को बहुत सहानुभूति से उसको गले लगाए हुए है। उन विज्ञापनों को अभी इसलिए असर नहीं पड़ा क्योंकि लालू यादव उस गौपालक बनने की रणनीति को पहले ही सिरे से खारिज कर चुके थे और मंचों से खुलकर बोलते थे और इस गौपालक पने का ढोंग को मजाक उड़ाते थे। तो ऐसे में स्पष्ट है कि सांप्रदायिकता की पिच जो तैयार करना चाहती थी भारतीय जनता पार्टी, उस पिच को लालू यादव ने सामाजिक न्याय की पिच से बदल दिया, क्योंकि वही लालू यादव थे जिन्होंने अपने मुख्यमंत्री रहने के दौरान रणवीर सेना, जो भूमिहार समाज की वहां की सेना थी और ब्रह्मेश्वर मुखिया जिसके चीफ हुआ करते थे, जो बिहार के गांव में जाकर दलित समाज के, पिछड़े समाज के लोगों को मारती पीटती थी, लूटती थी, उनकी हत्याएं करती थी। मुख्यमंत्री बनने के बाद लालू यादव ने उसके लोगों को चुन चुनकर जेल में ठूसना शुरू किया और लालू यादव ने पहले मुख्यमंत्री बनने के बाद ये नारा दिया, भूरा बाल साफ करो। भूरा बाल का मतलब उनका स्पष्ट था कि सवर्ण समाज के लोगों को। इस तरीके से इनकी राजनीति में सवर्ण समाज के प्रति गुस्सा भी निकल कर आता है, इनकी राजनीति में सांप्रदायिकता के खिलाफ गुस्सा भी निकल कर आता है। लालू यादव खुद छठ पूजा करते हुए दिखते हैं, लेकिन कभी भी इन्होंने अखिलेश यादव की तरह बयान नहीं दिया कि हम राम मंदिर का मुकाबला विष्णु मंदिर से करेंगे। हमेशा सांप्रदायिकता के खिलाफ लालू यादव लड़ते हुए दिखते हैं और इस बात को हम इस तरह भी रख सकते हैं कि 1990 में जब लाल कृष्ण आडवाणी ने रथ यात्रा शुरू की पूरे प्रदेश, पूरे देश भर में, और जिससे जगह जगह दंगे हुए, उसको रोकने का भी सबसे बड़ा श्रेय लालू प्रसाद यादव को बिहार में जाता। लाल कृष्ण आडवाणी विभिन्न राज्यों में होते हुए जब बिहार की सीमा में घुसे तो उनका मकसद ये था कि बिहार होते हुए वो 30 अक्टूबर को उत्तर प्रदेश पहुंचेंगे और वहीं पर अयोध्या में राम मंदिर निर्माण की घोषणा करेंगे। लेकिन 30 अक्टूबर से पहले 23 अक्टूबर को ही लालू यादव ने समस्तीपुर जिले में आडवाणी को गिरफ्तार करवा लिया और उनको एक गेस्ट हाउस में रख के नजरबंद कर दिया और उनकी यात्रा को आगे जारी नहीं रखने दिया। और इसके साथ ही लालू यादव ने बाकायदा संदेश भी दिया सांप्रदायिकता के खिलाफ। उन्होंने कहा कि चाहे हमारी सरकार रहे या हमारा राज चला जाए, हमने अपने राज्य में दंगा फसाद नहीं फैलने देंगे। 24 घंटे में खुद नजर रखे हुए हूं, जितना एक प्रधानमंत्री की जान कीमती है उतनी ही जान एक आम इंसान की कीमती है। इसका मतलब लालू यादव सिर्फ करते ही नहीं थे, अपने शब्दों में भी मुखर थे। शायद यही वजह है कि भारतीय जनता पार्टी की नज़रों में वो लगातार उसी समय से चुभ रहे थे। एक और बड़ी, बड़ी वजह बता देता हूं कि उन्नीस सौ बानवे में बाबरी ढांचा जब गिराया गया, उस ढांचा गिराने के बाद उन्नीस सौ पंचानवे में जब चुनाव हुए, उस समय बिहार और झारखंड एक ही राज्य हुआ करता था। तो यहाँ पर 324 विधानसभा की सीटें थीं, जिसमें जनता दल एकीकृत था। उस समय जनता दल यूनाइटेड अलग नहीं हुआ था। उस समय 324 में से एक सौ सड़सठ सीट अकेले जनता दल ने जीती थी और भारतीय जनता पार्टी को सिर्फ 41 सीटों पर सिमटा दिया गया था। उस समय ये चुनाव लालू यादव के नेतृत्व में लड़ा गया था और लालू यादव के के पास मुद्दा सांप्रदायिकता के खिलाफ और सवर्णवाद के खिलाफ ही था। तो ये वही लालू यादव थे जो इन दोनों मुद्दों पर मुखर होकर बोलते थे। आज उनके पुत्र तेजस्वी यादव उस परिपाटी को आगे बढ़ा रहे हैं और उस, उनसे ज़्यादा बेहतर ढंग से मुखर होकर इस बात को पूरे ढंग से रखते हैं। तो कुल मिलाकर के हमें ये बात समझ में आती है जब हम इन पूरी बातों को, तथ्यों को पड़ताल करते हैं कि लालू यादव के खिलाफ गुस्सा सिर्फ भ्रष्टाचार की वजह से नहीं है, लालू यादव के खिलाफ गुस्सा सिर्फ उनकी जाति को लेकर नहीं है, क्योंकि उनके जाति के लोग जो झुकने के लिए तैयार रहते हैं, जो चापलूसी के लिए तैयार रहते हैं, उनके खिलाफ बीजेपी इस तरीके से हमलावर नहीं होती है, बल्कि उनको अपनी सरकारों में शामिल करती है और दिखाने के लिए ही सही उनको पद भी मुहैया कराती है। लेकिन लालू यादव के खिलाफ गुस्सा इसलिए है कि ये लालू यादव वही लालू यादव है जो सामाजिक न्याय की पिच को ज़्यादा बेहतर ढंग से उस पर बैटिंग करते हैं और उस पिच पर ज़्यादा बेहतर ढंग से चुनावी दांव पेच खेलते हैं और भारतीय जनता पार्टी की सांप्रदायिकता को बाहर कर देते हैं। दूसरे नंबर पर जो हमको पड़ताल में बात समझ में आती है वो ये है कि ये लालू यादव ना सीबीआई से डरता है, ना किसी अन्य केंद्रीय एजेंसी से डरता है, ना हारता है, ना टूटता है, ना झुकता है। तो ये लालू यादव इसलिए बीजेपी के लिए आंख में किरकिरी बना हुआ है, क्योंकि तमाम तरीके से दबाने की कोशिश करने के बाद सीबीआई के छापे, ईडी के छापे, इनकम टैक्स के छापे, उसके बाद भी लालू यादव झुकने को तैयार नहीं हुए। जेल में पड़े होने के बाद भी लालू यादव ठोक कर कहता है कि हम इस प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की सांप्रदायिकता को नहीं चलने देंगे और भारतीय जनता पार्टी को नेस्तानाबूद करके रहेंगे। आज जब यही लालू प्रसाद अस्पताल में पड़े हुए चलने फिरने के लिए भी मोहताज हो रहा है, तो उन्हीं का एक बेटा तेजस्वी यादव उनके कार्यों को आगे बढ़ाने के लिए पूरी तरीके से तैयार है। दूसरे बेटे तेज प्रताप की हम बात ही क्या करें, उनका क्या माइंडसेट है, किस तरह के व्यक्ति हैं, ये तो कहीं से कहने की हमें ज़रूरत नहीं है। लेकिन हाँ, तेजस्वी यादव जरूर आज उस लड़ाई को आगे लेके जा रहे हैं। तो कुल मिलाकर के ये लालू यादव इसलिए भी नासूर बना हुआ है कि लालू यादव तो लालू यादव अब अपने बेटे को अपनी विचारधारा सौंप के जा रहे हैं, जो खुलकर जातिवाद पर हमला करता है, खुलकर मीडिया के जातिवाद पर हमला कर, करता है, खुल करके सांप्रदायिकता पर हमला करता है, खुल करके संघ और मनुवाद को कोसता है। तो ये ये लालू यादव इसीलिए शायद ना मीडिया को पसंद है और ना भारतीय जनता पार्टी को पसंद है। अपना अपना देखने का नजरिया है। National Janmat के संपादक होने की न, होने की हैसियत से मेरा तो नज़रिया ये है कि कुछ लोगों को लगता है कि सत्ता में बने रहना ही राजनीति का सब कुछ है, लेकिन मेरा नज़रिया ये है कि लालू यादव अगर अस्पताल में भी अंतिम सांसें गिनते हैं तो ऐसा ना हो, लेकिन अगर ऐसा होता है तो भी मैं मानता हूं कि लालू प्रसाद यादव सदियों तक याद किए जाएंगे, उनका काम सदियों तक याद किया जाएगा। लेकिन कुर्सी से चिपके हुए लोग जो सिर्फ कुर्सी से चिपकने को ही और सत्ता में बने रहने को ही राजनीति का सर्वज्ञ मान लेते हैं, उन लोगों का नाम लेवा शायद बाद में कोई नहीं बचेगा, जिस तरीके से ला, लालू यादव के आज भी बड़े प्रशंसक और अनुयायी हैं। खैर, ये वीडियो बनाने का मकसद मेरा किसी भी नेता को क्लीन चिट देने का नहीं था, लेकिन इस वीडियो को मैं इसलिए ज़रूर ले, लेकर लोगों के सामने आना चाहता था कि आखिर भ्रष्टाचार की परिभाषा क्या है, भ्रष्टाचार किस तौर पर डिफाइन किया जाना चाहिए। अगर सिर्फ भ्रष्टाचार की वजह से किसी व्यक्ति को जेल में डाला जाता है, किसी नेता को जेल में डाला जाता है, तो तमाम सारे नेता जिनमें जिनके मैंने नाम गिनाए थे, जिनको भारतीय जनता पार्टी पहले कोसती थी, 2014 के बाद से एक नेता मुझे बता दीजिए कांग्रेस का जिसको भारतीय जनता पार्टी ने मुकदमे दर्ज करवाए और जेल में ठूंसा गया। तो इस तरीके की सिलेक्टिव जो भ्रष्टाचार है उस पर मैं लगातार सवाल उठाता था पहले भी और उठाता रहूंगा, कितने भी मेरे ऊपर आरोप लगे। आप देखते रहिए National Janmat, जागरूक और सजग रहिए। धन्यवाद।
दोस्तों, अगर आपने मेरा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें और उस बेल आइकन पर ज़रूर क्लिक करें, जिससे जो मेरे न्यू वीडियो हैं वो आप।